Hello everyone, geo concepts नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप को जानने और समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ एक उदाहरण के माध्यम से इसकी निर्माण प्रक्रिया को भी समझने का प्रयास करेंगे। मानचित्र प्रक्षेप, जब हम ग्लोब पर बनी हुई अक्षांश व देशांतर रेखाओं के जाल को प्रकाश की सहायता से एक समतल सतह पर प्रक्षेपित करते हैं तो इसे मानचित्र प्रक्षेप का नाम दिया जाता है। रचना विधि के आधार पर ये निम्न चार प्रकार के होते हैं: बेलनाकार प्रक्षेप, शंक्वाकार प्रक्षेप, खमध्य प्रक्षेप और रूढ़ प्रक्षेप। इस वीडियो में हम शंक्वाकार प्रक्षेप को जानने का प्रयास करेंगे। शंक्वाकार प्रक्षेप कई प्रकार के होते हैं, जैसे एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप, दो मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप, बोन प्रक्षेप, बहुशंक्वाकार प्रक्षेप और अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र प्रक्षेप। इन प्रक्षेपों में से हम इस वीडियो में एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप को विस्तार पूर्वक समझेंगे। शंक्वाकार प्रक्षेप की रचना निम्न सिद्धांत पर आधारित है। इस प्रक्षेप को बनाते हुए हम ये मानकर चलते हैं कि जो ग्लोब है उसके ऊपर कागज़ का बना हुआ शंकु रख दिया जाता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है, और फिर प्रकाश की सहायता से ग्लोब पर बनी हुई अक्षांश और देशांतर रेखाओं को इस शंकु पर प्रक्षेपित कर दिया जाता है। उसके उपरांत इस शंकु को समतल सतह पर बिछा दिया जाता है और इस प्रकार बने हुए अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को शंक्वाकार प्रक्षेप के नाम से जाना जाता है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हम शंकु को ग्लोब पर रखते हैं तो जिस अक्षांश पर ग्लोब को शंकु टच करता है या छूता है उस अक्षांश को स्टैंडर्ड पैरेलल या मानक अक्षांश कहा जाता है और इस मानक अक्षांश पर मापनी पूरी तरह से शुद्ध होती है, अर्थात स्केल पूरी तरह से इस अक्षांश पर शुद्ध माना जाता है, शुद्ध होता है। आइए एक उदाहरण के माध्यम से एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप की निर्माण प्रक्रिया को समझने का प्रयास करते हैं। प्रश्न इस प्रकार है: एक मानक अक्षांश वाला शंक्वाकार प्रक्षेप की रचना कीजिए जिसका विस्तार 100 डिग्री पश्चिम से 100 डिग्री पूर्वी देशांतर तक हो तथा अक्षांशीय विस्तार भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव तक हो, जिसका मापक एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन हो। इस प्रक्षेप का अक्षांशीय अंतराल 15 डिग्री तथा देशांतरीय अंतराल 20 डिग्री का होना चाहिए। एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप की जब रचना की जाती है तो इसकी गणना सबसे पहले उस ग्लोब की त्रिज्या की गणना की जाती है जिस पर हमें शंकु को रखना है। ग्लोब की त्रिज्या का वही फार्मूला है जो हमने बेलनाकार प्रक्षेप में इस्तेमाल किया था, अर्थात ग्लोब की त्रिज्या बराबर है पृथ्वी की वास्तविक त्रिज्या और उसको हम गुणा कर देंगे प्रदर्शक भिन्न से। पृथ्वी की वास्तविक त्रिज्या 640 मिलियन सेंटीमीटर हो सकती है या फिर 250 मिलियन इंच होती है। तो यहाँ हम इंच में गणना करेंगे, इसलिए हम 250 मिलियन लेते हैं पृथ्वी की वास्तविक त्रिज्या, और इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया है प्रदर्शक भिन्न से, जो कि एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन है। इस प्रकार हमारे ग्लोब की त्रिज्या निकल कर आई है एक इंच। आइए एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप की रचना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें पेज के चारों तरफ एक सेंटीमीटर का गैप लेकर उसका बॉर्डर बनाना है, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिखाया गया है। इसके उपरांत एक सेंट एक इंच की त्रिज्या लेकर हम प्रकार की सहायता से एक वृत्त का निर्माण करेंगे, जिस प्रकार से स्क्रीन पर दिखाया गया है, जिसका केंद्र ओ होगा। इस वृत्त पर एक क्षैतिज व्यास खींचेंगे ए बी, जो कि भूमध्य रेखा को प्रदर्शित करता है। इसी रेखा पर एक लंबवत रेखा सी डी खींचेंगे, जो कि दक्षिणी ध्रुव को उत्तरी ध्रुव से मिलाती है। इस व्यास को हम डी रेखा से डी डैश डी डैश तक बढ़ाएंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। शंक्वाकार प्रक्षेप की निर्माण प्रक्रिया का दूसरा चरण है मानक अक्षांश का चुनाव। मानक अक्षांश का चुनाव करते हुए हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि हमारा प्रक्षेप का विस्तार क्या है, अक्षांशीय विस्तार कितना है। क्योंकि हमारा प्रक्षेप भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव तक विस्तृत है, तो इसके ठीक बीचों बीच स्थित किसी एक अक्षांश को हम मानक अक्षांश के रूप में चुनते हैं। यहाँ पर हमने 45 डिग्री के कोण को या 45 डिग्री के अक्षांश को मानक अक्षांश के रूप में चुना है। वृत्त के केंद्र से उत्तरी गोलार्ध में एक 45 डिग्री का एंगल या कोण खींचेंगे, जो कि मानक अक्षांश को प्रदर्शित करता है। अब रेखा ओ एफ पर एक समकोण लाइन खींचेंगे या रेखा खींचेंगे, जिसे टेंजेंट लाइन भी कहते हैं। इसको ऊपर की तरफ यानी उत्तरी गोलार्ध की तरफ बढ़ाएंगे और यह रेखा डी डी डैश लाइन को एच बिंदु पर क्रॉस करेगी। यहाँ पर ओ एफ जी का कोण 90 डिग्री का होगा। यहाँ पर रेखा एच एफ एक त्रिज्या के रूप में इस्तेमाल की जाएगी और जिसकी सहायता से हम अपने प्रक्षेप पर मानक अक्षांश का निर्माण करेंगे। इसके उपरांत दूसरा कार्य होगा हमारे मानक अक्षांश पर विभिन्न देशांतरों की स्थिति। मानक अक्षांश पर अलग-अलग देशांतरों की स्थिति क्या होगी, उनके बीच कितनी दूरी होगी, उसको ज्ञात करने के लिए अब हम आगे की गणना करेंगे। यहाँ पर हम क्योंकि देशांतरीय अंतराल 20 डिग्री का है, इसीलिए हम पश्चिमी गोलार्ध में एक 20 डिग्री के कोण का निर्माण करेंगे इस प्रकार से, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है। और यह रेखा सर्कल को सर्कल की परिधि पर आई बिंदु को के रूप में क्रॉस करेगी।
अब बिंदु ए से आई के बीच की दूरी को नापकर और उतना ही प्रकाश खोलकर एक सेमी सर्कल का निर्माण करेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नीले कलर के सेमी सर्कल के द्वारा दर्शाया गया है। इस प्रकार इस नीले कलर के सेमी सर्कल ने जहां पर मानक अक्षांश की जो कोण है उसको क्रॉस किया है उसे हम जे बिंदु देते हैं और इस जे बिंदु से रेखा OD पर हम एक लंब डालेंगे जो कि के बिंदु पर OD को क्रॉस करेगा। यहाँ पर रेखा जे के ए बी के समानांतर है, अर्थात भूमध्य रेखा के समानांतर होगी। दूसरे शब्दों में कहें तो कोण जे के ओ 90 डिग्री का होना चाहिए। स्क्रीन पर J और K के बीच की दूरी जो कि लाल रंग की रेखा के द्वारा दर्शाई गई है, यह वही दूरी है जो हमारे मानक अक्षांश पर दो देशांतरों के बीच की दूरी होगी। इसके उपरांत हम अपने प्रक्षेप पर दो अक्षांशों के बीच कितनी दूरी होगी उसका निर्धारण करेंगे, क्योंकि प्रश्न में हमें बताया गया है कि अक्षांशीय दूरी यानी अक्षांशीय जो अंतराल है वो 15 डिग्री का होना चाहिए। अतः हम अपने इस वृत्त पर O को केंद्र मानकर 15 डिग्री के कोण का निर्माण करेंगे, जो कि स्क्रीन पर कोण बी ओ ई के माध्यम से दर्शाया गया है। यहाँ पर B और E के बीच की जो दूरी है वो हमारे प्रक्षेप पर दो मानक अक्षा दो अक्षांशों के बीच की दूरी को दर्शाएगा। आइए अब हम अपने एक मानक अक्षांश वाले प्रक्षेप की रचना शुरू करते हैं। प्लेन पेपर पर एक लंबवत रेखा खींचें PQ, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। इसके उपरांत अब प्रकार की सहायता से H और F के बीच की दूरी को हम मापेंगे तथा रेखा इस रेखा पर P को केंद्र मार्क मानकर एक हम सेमी सर्कल का निर्माण करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दर्शाया गया है। अब ये सेमी सर्कल या अर्ध वृत्त हमारे प्रक्षेप पर मानक अक्षांश को दर्शाता है, जिसका मान 45 डिग्री है। अब हम पिछले डायग्राम से B और E के बीच की दूरी को मापेंगे और उतनी ही दूरी पर तीन निशान ध्रुव की तरफ और तीन निशान भूमध्य रेखा की ओर लगाएंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। इसके उपरांत मानक अक्षांश पर विभिन्न देशांतरों के बीच की दूरी को चिन्हित करेंगे। इसके लिए हम पिछले डायग्राम से J और K के बीच की दूरी को प्रकार की सहायता से नापेंगे और यहाँ मानक अक्षांश पर केंद्रीय मध्याह्न से या केंद्र की PQ लाइन से उसके दोनों ओर पाँच पाँच निशान लगाएंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दर्शाया गया है। अब P को केंद्र मानकर PQ पर लगाए गए विभिन्न चिन्हों जितनी दूरी का प्रकार खोलेंगे और सेमी सर्कल का या अर्धव्यासों का निर्माण करेंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है।
इस प्रकार हमारे प्रक्षेप पर सभी अक्षांश चिन्हित हो गए हैं या बना दिए गए हैं। इसके उपरांत अब हमें देशांतरों का निर्माण करना है अपने प्रक्षेप पर। इसके लिए हम मानक अक्षांशों पर लगाए गए विभिन्न चिन्हों को बिंदु P से सीधी रेखाओं के द्वारा जोड़ देंगे या मिला देंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। इस प्रकार हमारे प्रक्षेप पर अक्षांशों और देशांतरों का निर्माण हो चुका है। इसके उपरांत हम प्रत्येक अक्षांश व देशांतर रेखाओं के मान को या कोणों को वहां पर लिख देंगे, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। जीरो डिग्री से शुरू करते हुए ध्रुव तक जाएंगे और 90 डिग्री एन लिखेंगे, जो कि हमें उत्तरी गोलार्ध को दर्शाता है। इसी प्रकार से जो सीधी रेखाएं हैं वहां पर हम लेफ्ट साइड में 100 डिग्री पश्चिमी या वेस्ट लिखेंगे। उसके बाद 20-20 डिग्री के अंतराल पर बीच की जो रेखा है जो कि 0 डिग्री को दर्शाती है या केंद्रीय मध्याह्न को दर्शाती है, और उसके पूर्वी भाग की तरफ जाएंगे तो हमारी वैल्यू 20-20 डिग्री बढ़ती जाएगी। इस प्रकार हमारे प्रक्षेप का विस्तार 0 डिग्री से 90 डिग्री नॉर्थ तथा 100 डिग्री पश्चिम से 100 डिग्री पूर्वी देशांतर तक विस्तृत है। ये प्रक्षेप हमारा उत्तरी गोलार्ध के लिए बना है। जब हम इस प्रक्षेप का निर्माण दक्षिणी गोलार्ध के लिए है तो इसकी स्थिति पलट जाती है, तो ये ऊपर की तरफ खुला हुआ पंखे की तरह दिखाई देगा। इसके उपरांत इसके बॉटम में हम आरएफ या मापक लिख देंगे, प्रदर्शक भिन्न, जो कि एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन है, और इसके शीर्ष पर इस प्रक्षेप का नाम लिख देंगे मोटे अक्षरों में, जो कि simple conical projection with one standard parallel है। और साथ ही साथ इस प्रक्षेप पर हम स्टैंडर्ड पैरेलल की वैल्यू लिख देते हैं, अर्थात कौन सा अक्षांश मानक अक्षांश के रूप में लिया गया है। यहाँ पर डायग्राम में नीली रंग की रेखा के द्वारा स्टैंडर्ड पैरेलल को दर्शाया गया है। इस मानक अक्षांश पर मापक पूरी तरह से शुद्ध होता है। इस मानक अक्षांश से जैसे जैसे हम उत्तर की तरफ या दक्षिण की तरफ जाते हैं तो मापक विकृत होता जाता है, स्केल डिस्टॉर्ट होता जाता है। इस प्रक्षेप के लक्षणों की बात करें तो हम पाते हैं कि इसके जो समस्त अक्षांश हैं उनके बीच की दूरी समान होती है, बराबर होती है, क्योंकि सभी सर्कल एक ही केंद्र से बनाए गए हैं। नंबर दो, इस प्रक्षेप पर सभी देशांतर रेखाएं सीधी रेखा के रूप में होती हैं, जिनके बीच की दूरी ध्रुवों पर कम होती जाती है और भूमध्य रेखा की ओर बढ़ती जाती है। लेकिन हर स्थिति में प्रत्येक अक्षांश पर सभी देशांतरों के बीच की दूरी समान रहती है, अर्थात एक अक्षांश पर दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा समान रहेगी। इस प्रक्षेप पर अक्षांश व देशांतर रेखाओं को एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं या 90 डिग्री के एंगल पर काटती हैं, और इन प्रक्षेपों में जो ध्रुव है वो केंद्र के रूप में नहीं बल्कि एक चाप के रूप में दिखाई देता है, एक सेमी सर्कल के रूप में प्रदर्शित किया जाता है।
जो कि इन क्षेत्रों में हुए मापक में वृद्धि को दर्शाता है। एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेप के गुण और दोष की बात करें तो हम पाते हैं कि मानक अक्षांश पर और समस्त देशांतर रेखाओं पर मापनी शुद्ध होती है, ये इस प्रक्षेप का एक मुख्य गुण है। जबकि दोषों की बात करें तो मानक अक्षांश से दूर जाने पर किसी भी क्षेत्र को जो वहाँ दर्शाया जाता है, दिखाया जाता है, उसकी आकृति में और क्षेत्रफल दोनों में ही विकृति या डिस्टॉर्शन बढ़ता जाता है। अर्थात मानक अक्षांश पर मापक शुद्ध होता है, जिसके कारण उन क्षेत्रों के लिए इनका विशेष उपयोग किया जाता है। इस प्रक्षेप का दूसरा दोष ये है कि इस पर सिर्फ एक समय में एक ही गोलार्ध को दिखाया जा सकता है, अर्थात एक टाइम पे या तो इस पर उत्तरी गोलार्ध दिखाया जा सकता है या फिर दक्षिणी गोलार्ध दिखाया जा सकता है। एक मानक अक्षांश वाले शंक्वाकार प्रक्षेपों के उपयोग की बात करें तो हम इसमें पाते हैं कि इन प्रक्षेपों पर मानक अक्षांश तथा सभी देशांतरों पर मापनी शुद्ध होती है। अतः इन पर कोई भी ऐसा भौतिक व सांस्कृतिक लक्षण हम दिखा सकते हैं सुविधाजनक ढंग से जिसका विस्तार पूरब से पश्चिम की ओर अधिक हो, अर्थात देशांतरीय विस्तार अधिक हो, अक्षांशीय विस्तार कम हो। जैसे ट्रांस साइबेरियन की रेलवे लाइन, नर्मदा नदी, तापी नदी या कोई अंतर्राष्ट्रीय सीमा जिसका विस्तार किसी एक ही अक्षांश के साथ साथ पाया जाता है, ऐसे क्षेत्रों को प्रदर्शित करने के लिए ये मापक, ये प्रक्षेप बहुत अधिक उपयुक्त होते हैं।